नमस्कार आपका स्वागत है आर एक्स्प्रेस के खास चुन अभूगी मुद्दे की बात में आज सबसे मुख्य दिन है यानि परियावरण दिवस और आज हमारे पैनल में मौजूद हैं दो ऐसी सक्षियत जो अपने पहचान की मोहताज नहीं जी आम ले चलते हैं आपको अ जानते हैं परियावरण दिवस को लेकर नगर पारिका कितनी संजीद आया है सबसे पहले आप दोनों का स्वागत करना चाहूंगा आर एक्स्प्रेस में सबसे पहला सौनुकेश जी परियावरण दिवस को लेकर नगर पारिका कितनी संजीद आया और आज के दिन क्या क्या रहे हैं और पिछले साल भी हमने पेड़ लगवाए हैं और इस साल हमारा जो है चौदा एक सो कलच है इसको ले करके चल रहे हैं अब आज भी हम लोगों ने पेड़ लगवाए हैं और आने वाले दिनों में भी हम जगह चिंदित की हुए हैं बहरिया का पुर्वा और आपका ये ग्रीब सा पुर्वा वहां पेड़ लगवाए हैं पुडिमा जी आपसे सामने आती रहे हैं कि ऊपर से तो आपने कह दिया कि लगेंगे और लग रहे हैं आप लोग जहां पर जाटर देखें लगते हुए नजर आता है पर उसके बाद भी कभी लापरवाई सामने आती है तो उसकी निग्रानी कौन करेगा लग भी पड़ लगवाए हैं उन पर निग्रानी भी कि नजर पालकर द्वारा उसके पानी दल्माना उसके मानी कौशे करना उसकी देख लेख क्योंकि अगर हम लोग सिफ्ल पेड ही लगवाते देंगे हर साल लोग लग लग लगवा देते हैं लेकिन अगर उसकी नहीं कर पाएंगे, तो सब बेकार हो जाएगा, और हम लोग से लक्षी के लगते रहेंगे, इतने पेड लगा दिये, लिकिन हम लोग को उसकी रच्छा भी करनी है, और बहुत ही कुसी की बात है, कि आज हमारे युवा जो है, इस और ध्यान दे रहे हैं, और वो लोग भी प पेड़ की बात है, और काटिंग सिर्फ दो तीन घंटे लगते हैं, तो हमारे कर्मचारे तुरंत जाके दौड़ते हैं, और उसको कोड कात्ले से लोगते हैं, उतनी ही डाले काटी जाती है, जिससे हम लोग का स्टोराता है, जिसे बिजली से ताज लड़ रहे हैं, पेड क बस उतनी ही डाले काटी जाती है, तो ये आज हम लोग सब जाग लोग है, ये बहुत ही अच्छी बात है, और हम लोग की आज भी लक्ष रहा है, आज क्योंकि परियावन दिवस है, और इसकी सुभात आप तभी जानते हैं, कि उनीसो चौहतर में हुई की इसकी सुभात, प्रियावन दिवस के रूपे मना जाता है, परियावन दिवस के रूप में, उसके बात से बराबार काड़ काड़ हो रहा है, और मेर एक दिवस असलिए को बिल्बेक कर सके ज़नी ज़न को। तो वैसे हम लोग सालवान जब भी देखते हैं कि मौसम अच्छा है तो पेड लगा ही देते हैं और एक लक्ष के ध्यान देते हुए परियावन दिवस के ऊपर आज हमोंने बहुत से पेड लगा हैं और हमने जैसा कि अभी आपको हमारे पती मौसम जी में पताया है कि 14100 लक्ष लगता है पेड़ों को लगाने का और मेरा ख्याल है जुलाई तक हम लोग इसको लगा देते हैं मुक्य जी चीजे देखने में आती है कि शहर में क्योंकि रूडों के बना बने पुलिका पेड़ों को कार रहता है उन लोग किस प्रकार से आप मैनेज करते हुए चीजों सो रहा से ले करके हांती पारक तक डिवाइडर लगा करके हांती पारक तक उसमें पीच में प्वेड लगाएंगे हर्याली जिससे रहें जिससे शहर की जो देखा जाये तो उसको सौंदर्य करण का बहुत बड़ा प्रोजेक्ट आप लेके चलना है और बुछ ऐसी चीज जो राइवेली की जनता को आप हमारे चैनल के माध्यम से बताना चाहेंगे और परियावरण को लेकर कोई चीज जो हम बेकर बेकर हम चाहेंगे कि इस चैनल के माध्यम से राइवेली की जनता समारी अपील है कि हर आदमी अगर एक एक पेड़ लगाएगा तो बहुत होगा तो हर आदमी अपने जहां पर उसके महले पार्क है वहां पर एक दू पेड़ लगाए और हमारे पत्यकार बंधों से मेरा निवेदन है कि इनके जिनके मुहले में पार्क हैं उसमें जहें पांच-पांच पेड़ लगवाएं उनकी मदद मैं अपने तरफ से करूंगा या है पेड़ की विवस्था करवाँगा पूरिमा जी लगातार देखा गया है कि जो चीजे सामने आती रही है पर्यावर मजबूत होगा तो हमारे सरीर की इम्मूनिटी सिस्टम भी मजबूत रही है जितना परियावरान मजबूत होगा अतना हम सब मजबूत होंगे और मैं अपनी रैवेली की जनता से बस एकी अपील करूंगे कि आओ मिलकर बनाएं रैवेली को सुच सुन्दर और खुबसूर आपकी इस पहल का जिसमें आपने लगबर 14,000 पेड़ों को लगाने के बात कहिए उसको उसका भी सराहनी एक पहल देखा जा रहा है क्योंकि रैवेली की जनता भी जान रही है क्योंकि यह सबसे बड़ी एक पहल होगी और जो आपका ड्रीम प्रोजेक्ट जिसका जिक्र करना जाओंगा कि अगर आपके घर के आसपास हर्याली ना हो तो ग्रप्यावर के हर्याली पर एक प्रमुक्ता दें और आज के दिन जरूर पेड़ लगाएं